एक एडवर्टीजमेंट था, जीवन ही एक उत्सव है, इसे स्वर्ग बनाए हम। तो जीवन एक उत्सव है, जहाँ पर भी जाओ ना सेलिब्रेट करो, क्योंकि अगर आपको लगता है कि आपको सेलिब्रिटी बनना है तो सेलिब्रिटी बनने के लिए आपको उत्सव जैसा फीलिंग होना चाहिए। तो मैं आपको आज के दिन बताता हूँ कि बिजनेस को सेलिब्रेट करना क्यों ज़रूरी है, क्योंकि क्या होता है, बिजनेस एक ऐसा चीज़ है ना, अगर आप उसको सोचोगे कि मैं इसको नॉर्मली एक तो एक काम कर रहा हूँ जो सुबह से शाम तक करना पड़ेगा, यहाँ से शाम को जब मैं वापस जाऊँगा तो बहुत मज़ा आएगा, लेकिन अगर आपको बिजनेस में ही मज़ा नहीं आ रहा है तो फिर आपका जीवन बहुत तकलीफ में जाएगा। क्योंकि 70 टू 80% ऑफ द जो आपका जो समय है, इंपॉर्टेंट टाइम है, आप पूरा लगाते हो बिजनेस के अंदर में, और ये बिजनेस ही है जो आपको प्रसिद्धि दिला रहा है, बिजनेस ही है जिसके कारण आपका रोल है, जिसके कारण आपका स्टेटस है, जिसके कारण बहुत सारे लोग आपके साथ कनेक्टेड हैं। तो इस बिजनेस के लिए आप क्या करने वाले हो, ये मैं आपको चार स्टेप बता रहा हूँ। सबसे पहली बात ये कि बिजनेस को समझो कि ये बिजनेस ही मेरा सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट है। दूसरी चीज़ ये कि मुझे कुछ ये कम्युनिकेशन नहीं आता, मुझे फलाना नहीं आता, जो जो चीज़ आपको नहीं आता ना उसका एक चेकलिस्ट बना लो। तीसरा चीज़ ये कि जो चेकलिस्ट आपने बनाया, अब उसके बाद में उसको क्लियर करने के लिए कि भाई इसको सीखना है तो मुझे क्या क्या चीज़ें करनी होंगी, आपको किसके पास जाना पड़ेगा, कौन सी किताबें पढ़नी होगी, उसकी एक लिस्ट बना लो। अब लिस्ट बनाने के बाद में आप उसका टाइमलाइन सेट कर दो कि इतने समय तक ये करने वाला हूँ। अब ये टाइमलाइन करने के बाद चौथा स्टेप ये है कि जो जो चीज़ें आपने बोली उसको आपने किया, उसको इम्प्लीमेंट किया, अब उसका इफेक्ट क्या आ रहा है, उसका रिजल्ट क्या आ रहा है, वो रिजल्ट को पीरियोडिकली आप मापने का प्रयास करिए। फॉर एग्जाम्पल, आप हर वीक में क्या कर रहे हो, हर पंद्रह दिन में क्या कर रहे हो, हर महीने क्या कर रहे हो, इसको ज़रूर आप देखिए, राइट। इतना अगर हम लोग कर लेते हैं तो बहुत ईजी हो जाएगा बिजनेस को आगे ले जाना, एक्सेलरेट करना, राइट।